मेफ्टाजेसिक टैबलेट एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल पेट में ऐंठन के इलाज में किया जाता है। यह पेट और आंत की मांसपेशियों को आराम देकर दर्द और ऐंठन को कम करने के लिए असरदार ढंग से काम करता है। दर्द और बुखार का कारण बनने वाले कुछ केमिकल मैसेंजर को भी यह ब्लॉक करता है। Contains dicyclomine 10 mg, paracetamol 500 mg, mefenamic acid 250 mg. Manufacturer Pacific Biotech. Storage below 30 degrees Celsius. Market by Blue Cross Laboratories. MRP 40 rupees in 10 tablets. मेफ्टाजेसिक टैबलेट के मुख्य इस्तेमाल पेट में क्रैम्प। मेफ्टाजेसिक टैबलेट पेट और आंत में अचानक मांसपेशियों में ऐंठन या संकुचन से असरदार ढंग से राहत देता है, जिससे मांसपेशियों को आराम मिलता है और भोजन पाचन में सुधार होता है। यह पेट की मरोड़ों और पेट में दर्द या स्टमक पेन, पेट फूलना और असुविधा का इलाज करने में मदद करता है। इसे लेने के दौरान हाइड्रेटेड रहने के लिए फाइबर से भरपूर आहार लें, तेल या मसालेदार भोजन से बचें और पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ पिएं। मेफ्टाजेसिक के सामान्य साइड इफेक्ट मिचली आना,उल्टी, अपच, डायरिया, दस्त, भूख में कमी, नींद आना, कमजोरी, घबराहट, मुंह में सूखापन, धुंधली नज़र, सीने में जलन। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। मेफ्टाजेसिक टैबलेट किस प्रकार काम करता है? मेफ्टाजेसिक टैबलेट इन तीन दवाओं Dicyclomine, Paracetamol और Mefenamic Acid से मिलकर बना है जो पेट दर्द से राहत दिलाता है। Dicyclomine एक एंटीकोलिनर्जिक है। यह आपके पेट और गट आंतों में मांसपेशियों को आराम देकर काम करता है। यह मांसपेशियों में अचानक होने वाले संकुचन, ऐंठन को रोकता है। ऐसा करके यह ऐंठन, दर्द, ब्लोटिंग और असुविधा से राहत देती है। Paracetamol एंटीपायरेटिक, बुखार कम करने वाला दवा है और mefenamic acid acid non steroidal anti inflammatory drug है। वे मस्तिष्क में कुछ केमिकल मैसेंजर के रिलीज को ब्लॉक करके काम करते हैं जो दर्द और इन्फ्लेमेशन का कारण बनते हैं। सुरक्षा संबंधी सलाह: मेफ्टाजेसिक टैबलेट के साथ शराब पीना सुरक्षित नहीं है। गर्भावस्था के दौरान मेफ्टाजेसिक टैबलेट का इस्तेमाल करना असुरक्षित हो सकता है। ये विकसित हो रहे शिशु पर हानिकारक प्रभाव डालता है। किडनी की बीमारियों से पीड़ित मरीजों में मेफ्टाजेसिक टैबलेट का इस्तेमाल सावधानी के साथ किया जाना चाहिए। मेफ्टाजेसिक टैबलेट की खुराक में बदलाव की आवश्यकता हो सकती है। कृपया अपने डॉक्टर से सलाह लें। किडनी की गंभीर बीमारी से पीड़ित मरीजों को मेफ्टाजेसिक टैबलेट का इस्तेमाल करने की सलाह नहीं दी जाती है। लिवर की बीमारियों से पीड़ित मरीजों में मेफ्टाजेसिक टैबलेट का इस्तेमाल सावधानी से किया जाना चाहिए। मेफ्टाजेसिक टैबलेट की खुराक में बदलाव की आवश्यकता हो सकती है। कृपया अपने डॉक्टर से सलाह लें।